आज जो हम नाश्ता बनाने वाले हैं वो घर पर रखे हुए सामान से ही बनकर तैयार हो जाएगा। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, बनाने में मेहनत बिल्कुल भी नहीं है और केवल 10 मिनट में बनकर रेडी हो जाता है। और बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है, बिल्कुल हल्का फुल्का नाश्ता है। तो आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस आसान से नाश्ते को। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर आधा कप पोहा लिया है, ये भिगोया हुआ पोहा है। पोहे में पानी डाल के कुछ देर आप भिगो दीजिए। तो अब हम इसे डाल देते हैं मिक्सी जार में और जार का ढक्कन लगा के इसे अच्छे से पीस लेते हैं। तो पीसने के लिए आप यहाँ पर पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करें। तो इसे मैंने एक मिक्सिंग बाउल में निकाल दिया है। और अब मैंने यहाँ पर चार आलू लिए हैं, ये उबले हुए आलू हैं। आलूओं को उबाल के इनका छिलका निकाल लिया है। तो अब हम इन्हें कद्दूकस करते हुए पोहे के पेस्ट में ऐड कर देते हैं। तो आलू जो है आप पूरी तरह से ठंडा कीजिए, फिर ही यूज़ कीजिए। अब मैंने यहाँ पर दो चम्मच कॉर्नफ्लावर डाला है। इसी के साथ हम डाल देते हैं एक चम्मच नमक, एक चम्मच मैं यहाँ पर तिल्ली डाल रही हूँ, दो हरी मिर्च ली है बिल्कुल बारीक कट की हुई, ये भी इसमें ऐड कर देते हैं। और आधी चम्मच हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। तो चिली फ्लेक्स आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आप चाहें तो काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं या फिर लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसका डो बना लेंगे। तो डो बनाने के लिए हमें यहाँ पर पानी का यूज़ नहीं करना है। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर बिल्कुल बारीक कट की भी प्याज भी डाल सकते हैं, धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हाथों को मैंने थोड़ा सा तेल लगा के ग्रीस कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक छोटा सा इसका डो लिया है, तो इसकी बॉल जैसी बना लेते हैं। ये देखिए इस तरह से। और अब हम इसे शेप दे देंगे। तो बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएं, थोड़ा छोटा ही रखें। तो कोशिश ये करें कि इनमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं रहे। अगर आपका पोहा जो है अच्छे से भिगोया हुआ होगा तो ये बिल्कुल स्मूथ सा बनेगा। तो आप पोहे को बहुत अच्छे से भिगोएं, फिर ही आप मिक्सी जार में डाल के उसे पीसें। तो ये देखिए सभी मैं इसी तरह से बना के रेडी कर लेती हूँ। ये देखिए इस तरह से। तो ये सभी यहाँ पर मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। और अब मैंने यहाँ पर कुछ काजू के पीसेस लिए हैं। तो हाथों पे हम फिर से थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं ताकि ये हाथों पे चिपके नहीं, क्योंकि आलू है इसमें थोड़ा सा चिपकता है ये हाथों पे। तो इसे एक बार अच्छे से फिर से शेप दे देते हैं ताकि इसमें कोई भी क्रैक्स ना रहे। अब हम एक काजू का टुकड़ा लेके इसके ऊपर इस तरह से लगा देते हैं। ये देखिए, तो सभी के ऊपर हम इसी तरह से काजू लगा देंगे ताकि दिखने में अच्छा लगे और बच्चों को खाने में भी मज़ा आए। अब मैंने यहाँ पर कुछ तिल्ली ली है, तो थोड़े से तिल्ली के दाने हम इसके ऊपर लगा देते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं लगाएं, थोड़ा सा लगाएं ताकि जब हम इसे खाएं तो थोड़ा सा क्रंच क्रंच रहे इसमें।
तो अब ये तलने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो गैस चालू करके गैस पे मैंने तेल को गर्म कर लिया है। तेल को हमें मीडियम सा ही गर्म करना है। बहुत ज़्यादा तेज़ तेज़ गर्म तेल में आप इसे नहीं तलें, नहीं तो ये एकदम से अपना कलर चेंज कर देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें आप। और एक तरफ से जैसे ही फ्राई होते हैं हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। देखिए, तो धीरे से आप इन्हें पलटिए। तो सभी की साइड मैंने यहाँ पर चेंज कर दी है। अब हम इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे जब तक इसमें एक अच्छा सा कलर नहीं आ जाता और थोड़े से ये क्रिस्पी से नहीं हो जाते। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है और बहुत ही क्रिस्पी से हो चुके हैं, साथ ही थोड़े से फूल भी चुके हैं। तो अब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेते हैं। तो दिखने में भी कितने सुंदर लग रहे हैं और बच्चों को खाने में तो बहुत ही मज़ा आएगा। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ये आसान सा नाश्ता बनकर बिल्कुल तैयार है, जिसे मैंने घर पे रखे हुए सामान से ही बनाया है। तो एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर से कितना मुलायम है, आप देख सकते हैं, और बाहर से एकदम क्रिस्पी सा है। तो आप इसे गरम-गरम ही सर्व कीजिए। जब भी आपके आपके बच्चे खाना पसंद करें आप उसी समय इसे फ्राई करके दीजिए। तो।